तो आप लोग पहले यह बता दो कि किसे किसे लगता है कि इस ड्रामा की हैपी इंडिंग होने वाली है लास्ट पार्ट में हम लोग देखते हैं कि चेन के नप हो चीए और गोहो यह बात पता चल जाता है वह अपने मैनेजर के साथ मिलके ब्लैन बनाने लगता है कि उसे कैसे सेफ करना है वहां से प्रक्रों निकलने से पहले मैनेजर को कहता है कि आगर को लाता है तो जैसा कहती है वैसा करती जाना कुछ भी कड़बडी मत करना यह करके वह आफिस से निकल जाता है और इदहर्ट कि सीदेटे से तो मेरी बात मानी नहीं अब तो तुम्हारी अब तो तुम्हें मेरे ओफिस के साथ डिल साइन करना ही पड़ेगा और मुझसे इंगेजमेंट भी करना पड़ेगा तो फिलहाल गुहा उसे कुछ हा या ना में जवाब नहीं देता है सबसे पहले तो गुहा जो है चेंग के सौप होसता है वहाँ जहाते ही ना जो उसकी फ्रेंट जिया होती है वह तो पूरा उस पर भड़क जाती है कि तुम्हारी मुझे से ये चेंग के डिनाप हुई है जवान दोनों को सांद कराता है गुहा भी कहता है कि ये जगडा करने का टाइम नहीं है अभी हमें दिमाग लगाना हुआ कि चेंग को कहां बंदी बना के रख सकती है अपना नेक्स चाल चलती है वो तो एक साइट चेंग पर नजर रखे हुई थी और दूसरे साइट बहुत सारे रिपोर्टर्स को बिला लिया था ये अनाउंस करते हुए कि गुहा अपनी इंगेजमेंट और साथ में हमारी कंपनी के साथ डिल साइन करने वाला है ये रिव किसे वो मेरे साथ इंगेजमेंट करने वाला है अब तक तो सब कुछ रिम के प्लान के हिसाब सही चल रहा था वहीं पर मीटिंग के सामनी बैट के फोन में चेंग पर नजर रखी हुई थी लेकिन तब ही वहां पर आज आती है उसकी फ्रेंड जिया और वह उससे पुरा ज करण को गिरनेप कर वाया है जी जूट मुट का गुहाओ है उसे बड्रिस्ट इंगेजमेंट करने वाली है दो इस ड्रामे पर किसे भी रिपोर्डर को कोई भी भरूसा नहीं हो रहा था उसके बहां से टांग के लेके जाते हैं भार बार बोडिगार्स लिकर के जा रहे थ कोहाओ को वीट करते करते काफी हो गया था रवरी मिम पूछे थे कि मुख हो आने वाला है भी और नहीं गुख को वीट करते करते तो सब वही पर सुने लगते फिर फाइनली गुख अपना मस्त वाला एंट्रेल लेता है कि गुहाओ के आते ही सारे रिपोर्टर फिर से पूरा एक्टिव हो जाते हैं को है से कोश्चन पे कोश्चन पूछने लगते हैं रिम भी पूरा खुश हो रही थी कि चलो अब उसका प्लान सक्सेस्फुल होगा सब कुछ उसके प्लान के हिसाब से गुहाओ बोलेगा कि हम द हो जाता है बिल्कुल उल्टा गोहा उसके अमीद के पोजिट बोलता है कि ना तो मैं रिम से एंगेर्मेंट करने वाला हूं और ना ही हमारी कंपनी कोई डील साइन करने वाली है तो तुम लोग जाओ कोई धंका न्यूस का लिक्ट करो तो मिल गया मिर्च मसाले वाले उतना सारा ड्रामा करो तो गुह हुसे काता है अच्छा यह वीडियो जरा फिर से देखना क्या चल रहा है अब यह वीडियो देखकर के रिम सॉक्ट की है वहां पर जुआन के से पोजगे मैंने तुसे किट्नैप करके बेजा था वहां पर वो वीडियो दिखाता है कि इसके दोनों बंदों को नोंने बांद के रखके कैसा बोडिगार्ड रखती है यह सच में इतम धक्कन बोडिगा तो फ्लैश्बक में गुहा उसे बताता है कि ऐसा है ना कि दिमाग खली तुम्हेरे पास नहीं है एक्शल में जब गुहा अपने सौप पर मतलब चेंग के सौप पर पैटके सोच रहा था कि उसे कैसे बचाएं जब वो कहां के नप हो सकती है तो वहां पर जो उनका डॉग तब लूटू वो उनका हेल्प करता है वो चेंग के ड्रसेज असमेल करके निकल जाता है उसे ढूंडने के लिए डॉग का तसमेलिंग पावर वैसे भी बहुत जादा होता है और उसके पीछे पीछे ये दोनों भी जाते हैं काफी दूर तक दौर भाग करने के बाद दिमाग लगाते हैं सबसे पहले जिया को कॉल करते हैं लूट कि जा करकर के रिम का फून के लिए लिए उसे डिस्ट्रेक्ट करो ताकी बोलो कि selling jemand can do some change restit करने का एक्टिंग कि प्रसुंअ है जिस व्य जिस का cellask थोड़ी दियर के लिए फौन पर नहीं देखे बाते हैं तो hm नि आधी यह पर रह नहीं रहना हों और एक्टिंग करना होगा कि किSam इसे दे वो फिर से वैसे बान देता है और वहां पर उसका बॉडिगार्ड बनके रुख जाता है यह ड्रामा था तो हिरोइन बच गई एक्शुल में किड्नेप होने के बाद बहुत कमी लोग वापस लोटके आपाते हैं खैर ड्रामा में वापस आते हैं यहां पर विचारी तो आज उसनों बात का बाट दिखाया जाता है आज चेंका बॉड़े हैं और अपने बड़े वाले दिन भी आपना काम वां कर रही होती है मों डैट से हैपी बड़े के विसे लेनी के बाद वह नौमली अपना सौब क्लूज करती है और सौब से बहार निकलती है उसे तो क कि प्राइस पारडी ना सच में बहुत ही इंटरेश्टिंग होता है अच्छा किस ने किसने अपने फ्रे इन को इस तरहीके से सब्राइस पार्टी दी होई है वहां पर टेर जेंके सारे फैंड्स पी आते हैं मस्ती में बोलों को उसका बढ़ेये सेलिब्रेट करते हैं केक कट करते हैं चेंग विश मांगती है सब कुछ हैपी इंडिंग की तरह ही लग रहा था वहां पर गुहाओ को चेंग से इतना जादा प्यार हो गया था कि वह से मिलने के कुछे दिन बाद उसे साधी के लिए सीधे प्रपूस कर देता है अच्छ में उसकी लाइफ का सबसे हैपी ने था लेकिन तभी वहां पर गुहाओ की मौम आ जाती है अब को लगने लगता है क्या मौम आई है तो अब्यस्ली उनके रिलेशन को अपोस करीगी इधर वो साधी का रिंग उसे दे रहा है और इधर उसकी मौम आ जाती है लेकिन ह पिंडिंग होना है तो उसकी मौम भी अभी बात समझ गई थी कि अगर वो चाहती है कि आगे की प्रपर्टी उसका बेटा समाले उसके पुढ़ापे में तो उसे उसकी बात मान जानी चाहिए तो अब यहाँ पर को भी मेलो ड्रामा नहीं करती है और इन दोनों के देलेशन को हैपिली एकसेप्ट कर ली थी तो इसी नोट के साथ हमारे यह वाला ड्रामा यहाँ पर कंप्लीट होता है जल्दी ही हमें एक और इंट्रेस्टिंग ड्रामा लेकर के आने वाली हूँ थैंक्स पर वाचिंग